हेलो दोस्तों तो आज हम अपनी एक्सरसाइज 20.2 स्टार्ट कर रहे हैं इसमें लगबग 16 क्वेश्चन है तो देखिए हमारा फॉर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है फॉर्स्ट क्याता है कि एक रेक्टेंगुलर इस तरह से एक लॉन है जिसकी मेजर्मेंट यह है 40 यह वाड़ी वाड़ी 25 ठीक है दो इदर से दो इदर से 44 हो गया ठीक है अब आगे क्या कहता है calculate the cost of leveling the path at the rate of कहता है कि हमें न यह path level करना इसका जो है में cost निकालना है cost कब आएगा जब इस path का area मारे पास होगा area कब होगा बड़े वाड़े rectangle में से चोटे वाड़े rectangle को माइनिस कर देंगे तो path का area आजाएगा जो area आएगा उसकी cost से multiply और question कतम तो हम क्या लिखेंगे length of of bigger triangle bigger triangle नहीं rectangle लिखेंगे ठीक है यानि PQ 44 मीटर इसी तरह से breadth लिखेंगे breadth of bigger rectangle यानि के sp 29 मीटर यहां क्या निकाल देंगे area of rectangle PQRS क्या होजाएगा length into breadth यानि 44 into 29 तो जब हम 44 के और 29 की multiply करेंगे तो हमारे पास answer क्या आएगा 1, 2, 7, 6 square meter ठीक है अब छोटे का निकाल देंगे इसी तरह से length of small rectangle rectangle क्या होजाएगा हमारे पास 20 sorry 40 मीटर ब्रेट क्या होजाएगा हमारे पास breadth of small rectangle 25 मीटर एरिया क्या होजाएगा area of rectangle rectangle a, b, c, d length into breadth यानि 40 into 25 25 फोर्जा 100 और यह 1000 मीटर ठीक है तो हमारे पास area of path क्या आजाएगा area of path हम क्या करेंगे area of pqrs minus area of a, b, c, d ठीक है तो 1276 में से 1000 हमने माइनस कर दिया तो हमारे पास बचा कितना 276 square meter ठीक है तो अब हमें इसकी cost निकालनी है तो हम लिखेंगे cost of leveling path is क्या हो जाएगी जो हमारे पर मेटर square है कितनी दी है 8.25 8.25 की multiply कर देंगे 276 से तो कितने रुपीज आ जाएगी हमारे पास करो multiply 8.25 multiply by 276 ठीक है तो यह हो गया हमारे पास रुपीज 2 277 ठीक है तो यह था हमारा first question second question कहता है one meter wide path की एक मीटर की चोड़ी है हमारे पास जो रास्ता है वो बना हुआ है कहाँ पर एक square park के अंदर जिसकी side कितनी है 30 एक square park है इस तर ऐसे हमारे पास ठीक है यह square park है जिसकी एक मीटर का अंदर रास्ता है इसकी side 30 है तो अंदर बाड़े square की क्या हो जाएगी 20 अब देखो वन यहां से गई वन यहां से गई तो 28 यह गई वन यहां से गई तो 28 यह बची ठीक है कहता है remaining park is covered by grass तो जो बचावा park है वो हमारा grass से cover है कहता है अगर total cost जो है grass की वो यह है हमारे पास तो बताओ find the rate per square meter at which grass park is covered by grass तो हमें यह निकालना है कि भई क्या होगी इसकी rate per square meter तो सबसे पहले हम क्या करेंगे हमारे पास जो है simply यह बोला है कि 30 meter की side का एक park है एक एक meter का हमारे पास path है तो हमारे पास यह कितना बचाए एक square कैता है इसमें हमने घास लगाई है तो घास के अंदर जो है वो हमने total जो घास cover करने में हमारे रुपे लगे है वो लगे है 1176 तो यह बतावना है कि वही पर meter के इसाब से कितना लगा है तो सबसे पहले हमें इसका area पतावना चाहिए तब ही तो हम निकाल पाएंगे ठीक है पर meter का क्योंकि area की multiply होगी पर meter से तो तब ही हमारे पास total आएगी तो वहां से हम निकाल देंगे तो हम लिखेंगे side of grass park क्या हो जाएगे मारे पास 30-2 that is 28 तो हम लिखेंगे area of grass park side multiply side यानि 28 multiply 28 तो 28 और 28 multiply करेंगे क्या हो जाएगा 784 square meter तो इसका area आगया हमारे पास ये चिक है तो अब हमें पता है कि हमारे पास total cost क्या है total cost of covering park with grass ये total cost तुमारे पास क्या होती है total area of park multiply cost at rate of 1 square meter ठीक है पर square meter के साब से तो total cost हमारे कितनी बैठ रही है one one seven six किसके एकवल है ये seven eight four multiply पर स्क्वेर पर मीटर स्क्वेर पर स्क्वेर मीटर ठीक है तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे इससे डिवाइड कर देंगे तो one one seven six को डिवाइड किया seven eight four से हमारे पास अंसरा है one point five zero तो ये रूपीज हमें यही कोस्ट निकालने थी जो कि क्या हो रही है एन पर स्क्वेर मीटर के कोस्ट तो हमें यही पता करने थी कि कोस्ट क्या हैगी इसकी पर स्कुर मीटर की तो प्र स्क्वेर मीटर की क्या कोस्ट होगे हम लिख देंगे कोस्ट ओफ presque inrait at the rate of per square meter is Rs. 1.50, okay, simple, third question, what is it, it says, throw a rectangular field of side 90 meter and 60 meter, it says that a rectangular field of side is 90 and 60, okay, then it says that two roads are constructed, which are parallel to the side, this is a road and this is a road in the field, it says width is 30-30 meter, it says find the total area covered by two roads, this is what we need to find out, this is the area and this is the area, we need to find it, so we will see how we find it, so now we have a road, this is a road, this is a road, okay, so this is two roads, one road is this and one road is this, area, so this is the length length, what will it be, length is 90, then 90 length is 30, now this length is 60, and the length is 30, so when we remove the rectangle area, we will add them, but this is two times, then what will it be, this is 30 length, this is a square, so if we remove one square, if we remove one square, if we remove one square from the whole area, then we will write, we will remember, point A, B, C, D, this is D, P, Q, R, S, T, U, V, W, so first we will write, two roads are T, U, V, W, T, U, V, W, and the second is P, Q, R, S, okay, so what do we do, first we will start, this one is T, Q, in rectangle, T, U, V, W, इसके अंदर अमारे पास length क्या होएगी, 90 meter, breath क्या होएगी, 30 meter, तो area क्या हो जाएगा, length into breath, यानि 90 into 30, 9, 3, 2,700 square meter, ठीक है, उसके बाद in triangle, sorry rectangle, एंगल, P, Q, R, S, ठीक है, इसमें length हमारे पास क्या होएगी, P, Q, R, S में 60 meter, और breath क्या होएगी, 30 meter, तो area क्या हो जाएगा, area, length into breath, that is 60 into 30, 6, 3, 1,800 square meter, यह और नाम रख लेते हैं, M, N, O, P, तो हम निकाल लेंगे, side of square, M, N, O, P, क्या होएगी, 30 meter, तो area of square क्या हो जाएगा, area of square, M, N, O, P, 30 into 30, that is 3, 3, 9, 0, 0 meter square, square meter, तो हमारे पास area of path क्या जाएगा, area of path is equal to area of, area of, area of, T, U, V, W, T, U, V, W, plus area of, P, Q, R, S, minus area of, M, N, O, P, कि बहीं दोने के area को जोड़के यह वड़ा उखटा देंगे, तो अंसर आजाएगा, तो यह इसमें कितना है रथा, 2700, minus, sorry, plus 800, minus 900, 1800 में से 900 गया 900, तो 2700, plus 900, यह होगा 3600 square meter, तो यह होगा हमारे पास third question, भई हम यह question कर रहे थे न, actually मैं यहाँ पे जो देखो, यहाँ पे 3 meter दिया था, मैंने सोचा 30 meter है, तो 3 meter के साब से यहाँ क्या होगा, question में थोड़ा सा correction कर लो, यहाँ पे जहाँ पे 30 लिखा, वहाँ 3 हो गया, तो यहाँ पे 3 हो गया, तो यहाँ पे एक 0 कम हो गई, यहाँ पे 3 हो गया, तो यहाँ भी एक 0 कम हो गई, यहाँ भी 3 हो गया, तो यहाँ पे दोनों ही 0 कम हो गई, यह भी नहीं और यह भी नहीं, तो यहाँ पे 9 आया, तो यहाँ पे 2700 है, यहाँ 1800 है, और यहाँ पे सरफ 9 है, तो बस यह वाड़े आपको statement ठीक करनी है, क्या हो 4 ठीक है माइनस 9 इसमें से क्या आएगा 441 स्क्वेर मीटर क्या करना है कि 2 साइड का एरिया यहाँ पर 30 की जगे सरफ 3 रखेगा तो यह ट्राइंगल क्या हो जाएगी लेंथ कितनी 90 पूरी 90 ब्रेथ कितनी सरफ 3 ठीक है यह वड़ी 3 हो गई इसी तरह से यहाँ पर एरिया क्या हो जाएगा 90 इंटू 3 270 यहाँ पर लेंथ कितनी हो जाएगी 60 ब्रेथ हो जाएगी 3 तो एरिया हो जाएगा 180 यहाँ पर लेंथ और ब्रेथ 3 ठी है तो 9 हो जाएगा तो एरिया क्या करेंगे इसका जोड के जोड के ये खटा देंगे इन दोनों को जोड के ये वाड़ा खटा देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा answer ये था हमारा question third fourth question देखो कहता है from a rectangular sheet of 10 ये एक rectangular sheet है ठीक है 100 100 इसकी length है और 80 cm इसकी breadth है कहता है कि 4 square जिनकी side 10 10 cm जो है वो cut कर ली ठीक है कहता है find area of remaining sheet बिल्कुल असान है बड़े वाड़े square में से इन छोटे वाड़े square का area minus कर दो तुम क्या लिखेंगे length of rectangular sheet क्या हो जाएगे मारे पास 100 cm ब्रेथ लिखेंगे breadth क्या होगी breadth of rectangular sheet 80 cm तो area क्या हो जाएगा length into breadth यानि 100 into 80 8 बंजा 8 000 square cm ठीक है यह हो गया हमारे पास अब हमारे पास इसमें breadth अब हम छोटे लिखा लेंगे यह मारे पास क्या है square तो area of one square एक square का क्या हो जाएगा side into side that is 10 into 10 100 square centimeter तो हम लिखेंगे area of four squares क्या हो जाएगा हमारे पास four into hundred that is four hundred centimeter square centimeter of four hundred square centimeter तो हम क्या लिखेंगे area of क्या पूछा हमारा remaining sheet is equal to area of large rectangle minus four into area of squares ठीक है तो हम क्या करेंगे लार्च का हमारा है eight thousand और इसमें से हम क्या minus कर देंगे four hundred तो जब इसमें से minus करेंगे तो हमारे पास अंसर क्या आएगा seven six zero zero square centimeter ठीक है तो यह था हमारा question fourth तो अब हम देखते हैं अपना fifth question तो हमारा fifth question कहता है कि एक painting है eight centimeter लंबी और five centimeter चोड़ी ठीक है यह हमारे पास paint की गए cardboard पे तो यह हमारे पास एक painting है eight centimeter लंबी और five centimeter चोड़ी ठीक है इस तरह से यह cardboard के उपर paint की गई है इस तरीके से कि there is a margin of 1.5 meter along each side कि भई ये जो painting नहीं इस cardboard जो वो इससे 0.5 meter जो वो अंदर की तरफ है यानि यहाँ पे जगह चुटी हुई है ये cardboard है ये painting है कैता find the total area of margin तो हमें किसका area निकालना है हमें इसका area निकालना है इसका area हमारे पास कैसे आएगा अगर हमारे पास बड़े बड़े rectangle के area में से छोटे बड़े rectangle का area घटा दिया जाए तो हमारे पास इसका area आजाएगा तो हम सबसे पहले क्या लिखेंगे कि cardboard की length margin के साथ तो हम लिखेंगे length of cardboard including margin क्या है हमारे पास कितनी है 8 cm तो हमने लिख लिए अब लिखेंगे इसी तरह से breadth breadth of cardboard including margin तो breadth हमारे पास क्या हो जाएगी 5 cm अब area हमारे पास क्या हो जाएगा आपे area हमारे पास क्या होता है length into breadth means 8 into 5 so 8 fives हा 40 square centimeter ठीक है अब हम क्या करेंगे इस तरह से इसकी निकाल देंगे नई length नई length हमारे पास क्या होएगी new length without margin क्या हो जाएगी अब देखो length पहले यह थी 8 cm अब यहां से 1.5 अटा दिया और यहां से 1.5 अटा दिया 5 तो यह पहले यह थी 1.5 इदर से अटाई 1.5 इदर से तो हमारे पास 3.8 अटा दिया यहां से भी तो यह हो गया 2 cm अब यहां एरिया क्या हो जाएगा एरिया हमें पता है length into breadth जो कि क्या हो जाएगा हमारे पास 5 into 2 that is 10 square centimeter ठीक है तो अब हमें क्या निकालना है area of margin area of margin तो यह मारे पास कैसे आएगा area of bigger rectangle बड़े बड़े rectangle में से क्या करेंगे हम minus कर देंगे minus area of smaller rectangle ठीक है बड़े बड़े rectangle हमारे पास क्या है 40 और छोटा हमारे पास है 10 तो 40 में से 10 गया हमारे पास answer क्या बचा 30 square centimeter ठीक है तो यह मारा क्या हो गया answer और यह मारा question number 5 यहां पे होता है complete अब देखते हैं हम अपना question number 6 question 6 देखो क्या कहता है कहता है राकेश has a rectangular field of length 80 meter राकेश है उसके पास ना एक field है खेत है जिसकी 80 meter length है और 60 meter breath है ठीक है हमने एक खेत बना लिया आगे कहता है इन इट उसके अंदर he wants to make a garden वो यह garden बनाना चाहता है जो 10 meter long है और 4 meter broad है ठीक है at one of the corner and at another corner और दूसरे कोर्णे पर he wants to grow flowers into two floor beds each of size 4 meter by 1.5 meter in the remaining part in the field he wants to apply जो बचा वापार्ट है उसमें वो manure यानी खाद डालना चाहता है कितने rate पे at the rate of rupees 300 per area ठीक है उसके हिसाब से हमें यहाँ पे क्या डालना है खाद डालना है तो सबसे पहली चीज़ तो यह 21 ने question में बोला क्या है तो यह हमारे पास एक इसका rectangular field है ठीक है जिसकी हमारे पास 80 meter length है और 60 meter हमारे पास breath है ठीक है इसके अंदर इसने जो वो क्या बनाया सबसे पहले गार्डन बनाया जिसकी हमारे पास 10 meter length है और 4 meter breath है फिर इसने दो flower bed बनाए जो हमारे पास 4 meter length के है और 1.5 meter breath के हैं ठीक है तो यह कहता है कि बाकि जो मैंन्योर डालना चाहता है उसका हमें निकालना है तो हम सबसे पहले यही करेंगे तो हम क्या करेंगे हमारे पास मैंन्योर के लिए कौण सा area बचेगा यह वड़ा area बचेगा यानि कि अगर हम पूरे rectangle में से इस और इस area को minus कर देंगे तो ये area बच जाएगा इस area का हम rate निकाल देंगे तो सबसे हम पहले हम क्या लिखेंगे length of field 80 meter breadth breadth of field 60 meter ठीक है तो यहाँ पर मारे पास area क्या हो जाएगा area of field length into breadth means 18 to 60 860 48 00 ठीक है यह हो गया हमारे पास 400 sorry 4800 square meter area ठीक है अब हम area of garden निकाल लेंगे तो हम लिखेंगे length of garden 10 meter breadth breadth of garden 4 meter तो area हमारे पास क्या हो जाएगा area of garden length into breadth 10 into 4 that is 40 square meter ठीक है अब इसी तरह से हम क्या निकाल लेंगे पार्क का तो हम लिखेंगे length of park पार्क लिख लो यहाँ यहाँ पे flower बड़ा पार्क लिख लो फ्लावर बेड लिखना हूं हमारे पास क्या है फोर मीटर यह फोर दी हुई है breadth of flower bed 1.5 meter तो area यहाँ पे क्या हो जाएगा length into breadth means 4 into 1.5 1.5 into 4 15,4 is a 60 6 square meter ठीक है यह हो गया अब हमारे पास यह तो हमें डबल बड़ा चाहिए है तो हम इसमें लिखेंगे area of two flower beds जो के मारे पास equal ही है size में तो हम क्या लिखेंगे 2 multiply 6 that is 12 square meter ठीक है तो हम अब area निकाल लेंगे manure का area for manure कैसे निकाल लेंगे area of field यह लेंगे हम इसमें से minus करेंगे area of यह भी एक minus करेंगे garden वाड़ा भी और flower bed भी तो हम लिखेंगे area of garden minus area of two flower bed ठीक है तो हमारे पास कितना था यह 4800 यह हो गया हमारे पास 4800 minus 40 minus 12 ठीक है तो कितना minus करेंगे 4800 में से यह हो जाएगा हमारे पास 10 में से टू गया 8 बचा यहां पर 9 9 में से 5 गया 4 यहां बचा 7 और यहां बचा 4 4748 square meter ठीक है यह area बचा अब हम meter को क्या करेंगे एकड में change कर लेंगे उससे क्या होगा वैसे तो हम इससे भी निकाल सकते पर हमारे लिए बस easy हो जाएगा question निकालना और कुछ नहीं है तो हम इसको लिखेंगे कि हमारे पास हमें पता है since 100 square meter यह किसके equal होता हमारे पास 1 acre ठीक है 1 acre के equal तो हम यहां से निकालेंगे इतना तो 4748 हमारे पास क्या हो जाएगा square meter 4748 divided by 100 that is 47.48 acre ठीक है यह हो गया तो आगे cost क्या है इसकी तो हम अब लिखेंगे cost में cost of applying manure at the rate of rupees कितने रुपीज का कितने रुपीज की rate से हमने लिया है रुपीज 300 पर area यानिके एकड के इसाब से तो यहां पर 300 लिखा हमने तो हम क्या देखेंगे पर area will be क्या हो जाएगा हमारे पास 300 multiply 47.48 जब हम इनकी multiply करेंगे तो हमारे पास क्या answer आएगा multiply करो 00 as it is 3 8's are 24 carry 2 3 4's are 12 4 to 14 carry 1 3 7's are 21 carry 2 3 4's are 12 4 to 14 ठीक है तो 142 4400 अब यहां पर लग गया हमारे पास point क्योंकि हमें point था तो यह 0 पिछे हट गी तो हमारे पास answer क्या आ गया rupees 14244 हमारा answer हो गया तो यह था हमारा question number 6 ठीक है बहुत easy question है 7th देखते हैं अब 7th question देखो क्यता है each side of a square flower bed is 2 meter 80 cm long एक square flower bed है ठीक है उसकी हर side हमारे पास इस तरह से यह हमारे पास square flower bed है इसकी हर side 2 meter 80 cm है 2 meter 80 cm है ठीक है it is extended by digging a strip 30 cm wide all और 30 cm और बढ़ा दी जाती है चार और कैता find the area of a large flower bed and also the increase in the area of the flower bed तो हम देख लेते हैं भी बिल्कुल easy question है यह हमारे एक square है ठीक है इसकी side कितनी दिया में 2 meter 80 cm ठीक है कहता है कि यह 30 cm और बढ़ जाता है इस तरह से ठीक है बढ़ गया कहता है कि यह जो बड़ा वाइस का area बताओ और जो यह बड़ा area है इसका area बताओ तो हम क्या करेंगे इसका area निकाल लेंगे बड़े वाले का area निकाल लेंगे और हमारा ठीक है, क्या हो जएगी, 2 meter 80 centimeter, 2 meter 80 centimeter को change करेंगी हम, तो hundred से divide कर देंगे, अब ये भी मेरे पास क्या हो गया, meter में change हो गया, hundred से divide क्यों क्या है nt? में Beispiel, देखो 80 centimeter में दिया था, तो हमें पता है कि 100 centimeter, 1 meter, 1 centimeter, 1 by 100 meter, तो 80 centimeter क्या हो जाएगा, 80 by 100 ही होगा, मैंने सिधा लिख दिया यह तो यह हमारे पास हो गया 0 से 0 80 तो 2 मीटर अब यह इसको कैसे लिख सकते हैं प्लस में 0.8 तो हम क्या कहेंगे इसको 2.8 मीटर ठीक है अब इसी तरह से हम चेक करेंगे अपना एरिया तो हम लिखेंगे एरिया ओफ स्क्वेर स्क्वेर फ्लावर बेड ठीक है यह क्या होता है हमारे पास साइड इंटू साइड या फिर साइड का स्क्वेर भी लिख सकते हैं तो 2.8 इंटू 2.8 हमारे पास क्या हो जाएगा मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह हो जाएगा 7.84 अब पॉइंट पॉइंट दो देखो यहां पर भी एक डिजिट यहां पर भी दो डिजिट से पहले हमारे क्या हो जाएगा पॉइंट तो 7.84 स्क्वेर मीटर ठीक है अब हमने क्या क्या कि 30 सेंटिमीटर तोनों तरफ बढ़ा दिया तो हम अब क्या लिखेंगे न्यू साइड अफ फ्लावर बेड क्या हो जाएगी हमारे पास 2.8 तो पहले ही थी अब इसमें 30 दर से बढ़ाया यानिके 30 by 100 0 से 0 कैंसल करा 30 एक साइड बढ़ाए दूसरी साइड भी बढ़ाए ठीक है यह 0 से 0 कैंसल तो यह क्या हो गया 2.8 इसका पॉ universित अटाएंगे तो यह 0.3 अच्छा प्लास करना दोका ठीक है तो अब हम जब प्लस करेंगे तो क्या हो जाएगा 864, carry 1, 2, and 1, 3 यानि 3.4 meter नई side क्या आगई है, हमारे पास 3.4 meter तो अब हम निकाल देंगे area of extended sides square क्या हो जाएगा side into side, that is 3.4 into 3.4 ठीके, क्या हो जाएगा 3.4 इसका square हो जाएगा, तो square हमारे पास क्या हो जाएगा 11.56 square meter ठीक है तो इसने enlarged और extended जो side पुची ती यानि बढ़ने पर कितना area होगा वो तो यह हो जाएगा, अब हम इसने यह पूचा था कि कितना area बढ़ा है, अब यह तो total area बढ़ा है, जितना पहले area तो यह भी था ना, total बढ़के यह हो गया, तो इसमें और इसमें कितना फरक आया वो और वह में बताना है, तो हम लिखेंगे increase in the area इस जो बढ़ा है उसमें से हम क्या करेंगे exact बढ़ा जो हो माइनस कर देंगे 11.56 में से माइनस करेंगे 7.84, ठीक है तो माइनस करा 6 में से 4 गया, 2 इधर 5, 15 में से 8 गया यहाँ पर हमारे पास हो गया 7 ठीक है, इधर बचा 10, 10 में से 7 गया 3, तो 3.72 स्क्वेर मीटर जो है हमारा क्या हो गया अंसवर, यह हमारा बढ़के आया है ठीक है, तो यह था हमारा क्वेशन नम्बर 7 क्वेशन नम्बर 8 कहता है कहता है, एक रूम जो है 5 मीटर लंबा है, 4 मीटर चोड़ा है, उसके 4 और एक वरांड़ा है, यह हमारा एक रूम है जो 5 मीटर लंबा है 4 मीटर चोड़ा है, ठीक है इसके चारो साइड जो है वो एक क्या है वरांडा है ठीक है कहता है कि इसका एरिया जो है वो हमारे पास कितना है 22 स्क्वेर मीटर है तो कहता है find the width तो हमें ये width निकालनी है ये width हम कैसे निकालेंगे देखो बहुत ही simple है हम क्या करेंगे हम इसको मान लेते width को x ठीक है हम क्या करेंगे हमको पता है कि ये x है हम पहले इसका एरिया निकालेंगे इसका एरिया और इसका एरिया दोनों का एरिया जोड़के इस बड़े बड़े rectangle का एरिया बन जाएगा तो वही हमें करना है हम बड़े बड़े rectangle के area को निकाल के इसके equal रखेंगे और हमारा question हो जाएगा यह महाँ पे complete तो देखो हम क्या करेंगे सबसे पहले हम क्या निकालेंगे area of room length of room 5 meter breadth of room 4 meter तो area हमारे पास क्या हो जाएगा area of room 5 into 4 length into breadth होता formula 5 4s are 20 square meter ठीक है यह हो गया अब हम लिखेंगे area of room अब कमरे का जो है हमारे पास area क्या होएगा including veranda अगर हम veranda का area भी जोड देंगे अगर हम veranda का area भी जोड देंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा 20 प्लस 22 क्योंकि area क्या दिया हो है 22 that is 42 square meter ठीक है तो अब हम इसका area निकालते हैं बड़े वाड़े का मान के हम मानते हैं let the side of room width of veranda हम मान लेते हैं कि बड़े मान लिया है वरांडा जो उसकी चोड़ाई क्या है एक्स तो हम मानेंगे let the width of veranda क्या हो जाएगा 5 तो पहले ही था हमारे पास sorry x x meter ठीक है तो अब हम new length मानेंगे new length of room including veranda कितनी हो जाएगी यह मारे पास length थी 5 x इदर जुड़ा x इदर जुड़ा यानि 2x हो गया तो हम क्या लिखेंगे 5 plus 2x इसी तरह से breadth लिखेंगे breadth of room including veranda यह क्या हो जाएगी 4 थी x इदर जुड़ा और x इदर जुड़ा यानि के 4 plus 2x ठीक है तो area क्या हो जाएगा यहाँ पर so new area of room including veranda क्या हो जाएगा 5 plus 2x multiply 4 plus 2x ठीक है तो यह मारे पास question के according क्या हो जाएगा कि 5 plus 2x and 4 plus 2x यह किसके equal दिया हुए हमे 42 यह दिया हुए है ठीक है तो अब हम इसकी multiply करेंगे जब भी ऐसे हो तो हम क्या करेंगे पहले इसकी इसके साथ multiply फिर इसके साथ multiply फिर यह plus का निशान फिर इसके साथ और फिर इसके साथ तो करो फाइफ फोर्जा 20 प्लस फाइफ टू जा 10x प्लस टू फोर्जा 8x प्लस टू टू जा 4x स्क्वेर 42 अब करो इनको solve यहाँ हो गया मारे पास 4x स्क्वेर इसको आगे लिख देते क्योंकि बड़ी ट्रम है 10 or 8 18x प्लस यहाँ कितना है 20 42 अब इसमें से 2 हमें common दिख रहा है तो हम 2 को निकाल देंगे common हम 2 को बाहर रख देंगे तो 4x की बचे जगह हमारा 2x स्क्वेर प्लस 18x की जगह बचा 9x और 20 की बचे 20 की जगह बचा हमारा 10 यह हो गया 42 यह 2 multiply में उदर जाके divide में तो इसको cut करते हम यहां से 2 2 जा 4 2 1 जा 2 चीक है तो हमारे पास यहां answer क्या आ गया 21 तो अब देखो 2x स्क्वेर प्लस 9x यह जो 10 है इसको उदर ले जाएंगे यहां क्या बचा 21 यह प्लस का था इदर हो गया माइनस का 21 में से 10 गया 11 ठीक है तो 2x स्क्वेर प्लस 9x इस इक्वल टू 11 अब यहां पर नए quadratic equation बन रही है 2x स्क्वेर प्लस 9x प्लस 11 इसको इदर ले आएंगे यहां 0 हो जाएगे तो यह quadratic equation हो जाएगे तो हम लिखेंगे 2x स्क्वेर प्लस 9x माइनस 11 इस इक्वल टू 0 ठीक है quadratic equation क्या होती है जिसमें हमारे पास जो variable होता है उसकी power 2 हो ठीक है और फिर x भी हो और यह अब हमें 9 को ना इस तरह से तोड़ना है कि अगर multiply करें उनकी 2 digit की तो हमें इनकी multiply मिले यानि 11 दूनी 22 अगर हमें उन दो ख्षरों की गुना करें तो 22 मिले अगर उनको प्लस या माइनस करें तो 9 मिले तो ऐसे कौन से होंगे 11 और 9 तो हम क्या लिख सकते है 2x स्क्वेर प्लस में 11 में से अगर 2 घटाएंगे तो 9 ही आएंगा तो 9 की जगे हम 11 और 2 लिख देंगे ठीक है अब हम क्या करेंगे कि x की multiply करेंगे 2x स्क्वेर प्लस 11 इंटो x 11x 2 इंटो x माइनस 2x माइनस 11 0 यहाँ पे 2 x कोमन लिया बाहर अंदर बचा 2x प्लस 11 यहाँ पे भी 2x प्लस 11 बचना चाहिए तो बाहर क्या लेंगे माइनस 1 ठीक है अब इन ट्रम को साथ में लिख देंगे x माइनस 1 और दूसरी ट्रम को साथ में लिख देंगे 2x प्लस 11 ठीक है अब दोनों को compare करेंगे x माइनस 1 0 के equal और 2x प्लस 11 भी 0 के equal अब x की value यहाँ से क्या आगई 1 और यहाँ से x की value क्या आएगी 2x यह माइनस का 11 x की value माइनस की 11 बचना बचना लिख देंगे ठीक है यह वाड़ी हमने कर दी reject अब यह reject क्यों करी क्योंकि x हमारे पास क्या है हमारे पास एक लंबाई है length है और length कभी भी minus में नहीं होती length 0 होगी किसी चीज की लंबाई 0 होगी किसी चीज की लंबाई minus में कैसे होगी तो वो होई नहीं सकती यानि यह तो गलत अंसर आएगा तो हमारे पास x की value क्या आजाएगी 1 यानि हम क्या लिखेंगे last में length of sorry width of veranda क्या हो जाएगी one meter ठीक है तो ये हमारा answer आएगा ये question थोड़ा सा tough है इसको दुबारा से देख लो क्या बोला इसने देखो मैं बहुत ये अच्छे से समझाओंगी द्यान से देखना कहता है कि भई एक room है पांच मीटर तो लंबा है ठीक है चार मीटर चोड़ा है हाँ ठीक है उसके चारों तरफना एक veranda है ठीक है उस veranda का area दिया है यानि कि हमें इस space का area दिया है ये वड़ तो इसकी चुड़ाई तो मैं पता नहीं इसकी चुड़ाई हम कैसे निकाल सकते हैं इसकी हम ऐसे निकाल सकते हैं कि अगर हम इसका area निकाल दे अंदर बाड़े का और इसका area तो दिया हुआ है इसका area दिया हुआ है दोनों को जोड़ देंगे तो हमारे पास बड़े वाड करेंगे और हमारे x की value निकल जाएगी इसी को करने के लिए हमने सबसे पहले क्या किया एरिया निकाला वरांडा का ठीक है जो कि महरे पास 42 meter आए sorry area निकाला room का फिर हमने room का area निकाला वरांडा को जोड के 42 square meter ठीक है अब हमने इसकी वरांडा के width क्या मानी x तो अगर यह x है तो इसकी पूरी length क्या होगी यह 5 थी अब length इधर x और जुड़गी और x इधर जुड़गी तो x और x to x यानि नई length क्या आगई 5 प्लस 2x इसी तरह से breadth थी यह वाड़ी इधर भी x चुड़ा और इधर भी x चुड़ा यानि 2x चुड़गी तो breadth क्या होगी 4 प्लस 2x ठीक है अब आगे area क्या होगा इसके अंदर तो area निकालने के लिए हमने किया length into breadth की multiply यह थी हमारी length और यह थी हम breadth length और breadth की करदी multiply ठीक है length और breadth की multiply जब भी ऐसे होना 5 प्लस 2x 4 प्लस 2x तो देखो एक ध्यान से देखो एक चीज़ मैं उपर बता देती हूँ अगर इस तरह से दियावना a plus b multiply में c plus d ठीक है तो क्या करेंगे जो a है न यह bracket के अंदर है यह इसके साथ भी गुणा ओएगा और इसके साथ भी तो हम क्या लिखेंगे a multiply c plus a multiply d यह जो plus का निशान है यह यह वाड़ा है यहाँ minus होता तो यहाँ भी minus हो जाता अब इसकी multiply ह करेंगे यहाँ वाड़ा क्या है plus यहाँ लिखा plus b multiply c के साथ पिर plus का निशान है तो plus का निशान लगाए मैनिस का मैनिस का बी मर्टीप्लाई डीके साथ ठीक है इस तरह से मर्टीप्लाई करेंगे चारों की तो यह कि यहाँ पर multiply कर दी मैं क्ना सबसे पहले हमने quantity equation में बड़ी power लिखी, x की power 2, फिर x की power 1, यहाँ पर x की power x नहीं लिखा, इसका मतलब x की power क्या है, 0, तो हमने यह equation ढंक से लिखी, अब हमने देखा, यहाँ भी 2 आ रहा है, यहाँ भी 2, यहाँ भी 2 और यहाँ भी 2, हम क्या करेंगे, 2 को common ले लेंगे और divide में, या तो मैं इस 2 को यहाँ divide में लिख देती, तब भी कोई दिक्कत नहीं था, और यहाँ से काट दिया, तो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, question तब भी solve हो रहा था, और अब भी solve हो रहा है, फिर हमने क्या देखा, कि 2x square बचा, 9x बचा, 10x बचा और 21, अभी 10x इसका भी हिसाब कर सकते हैं, उधर ले जाके, तो हमने इसको उधर ले गए, यहाँ 11 आ गया, तो अब हमारे पास क्या बचा, 2x square प्लस 9x प्लस 11, जब भी हमारे पास x square में ट्रम आ जाए, तो इसको solve करते हैं, quality equation वाड़े formula से, ठीक है, formula को गया simple statement, तो ऐसी ट्रम मन जाए कि x इधर आ रहा, x square आ रहा, फिर x आ रहा है, और इधर 0 नहीं है, कोई number है, तो उस number को इधर ले आते हैं, ठीक है, ताकि यहाँ पे 0 रह जाए, यहाँ 0 जरूरी है, इस number को इधर ले आओ, इसका क्या करना होता है, जब यह मारे पास ऐसी कोई ट्रम बन जाए ना, ax square प्ल ऐसे, कि अगर उनकी गुणा करें, तो इनकी गुणा के बराबर आए, उनको प्लस या माइनस करें, तो इसकी बराबर आए, ठीक है, तो हमने देखा कि भई हम 9 को कैसे तोड़े, अगर हम 11 और 2 में तोड़ दें, तो 11 में से 2 गया, 9 बन गया, 11 की 2 से गुणा की, तो 11 की 2 स सोरी 11-2 2x square as it is अब 11 है bracket के बाहर x है तो x भी साथ लिखेंगे यहाँ minus है तो यहाँ minus bracket के बाहर x है तो x साथ लिखेंगे अब पहली दो ट्रम एक तरफ रखने हो त्यों लास्ट की दो ट्रम एक तरफ ठीक है x x वाड़ी और x वाड़ी और बिना x वाड़ी इन में से common क्या है यहाँ भी x है और यहाँ भी x है x लिख लिया बाहर बाकी क्या बचा इधर 2x इधर बचा 11 प्लस का साइन है प्लस का साइन यहाँ जो ट्रम बढ़ी है उसी को यहाँ लिख देना है अब 2x और 11 कब बढ़ेगा जब यहाँ से और यहाँ से minus भाहर निकाल दिया जाए तो minus 1 भाहर निकाल दिया अब हम क्या करेंगे कि x minus 1 है इसको साथ में लिखेंगे और इन दोनों को यहाँ पे साथ में एक ही बार दो बार नहीं क्योंकि इसका मतलब क्या होता है common लेना ठीक है अब हम क्या करेंगे इसको जो यह वाड़ा है इसको भी एक बार 0 से compare करेंगे और यह जो ट्रमबची इसको भी 0 से compare करेंगे अला गलग कोई दिक्कत नहीं है यह minus 1 है minus है इदर उदर जाके plus का हो गया अब यह इदर plus का 11 हो दर जाके minus का 11 हो गया तो minus में हम reject कर देंगे यह गलत हो जाएगा question गलत नहीं है answer सही है बिलकुल लेकिन हम इसका answer यह नहीं लेंगे इसका मतलब क्या tax की यह भी value और यह भी value है लेकिन length negative नहीं हो सकती length कभी minus में नहीं हो सकती इसलिए हम इसको छोड़के यह answer मान लेंगे और हमारी length कितने आ जाएगे बरांडा की 1 meter तो यह हमारा 8th question था अब देखते हैं अपना 9th question 9th question क्या कहता है कि एक square lawn है जो की 2 meter wide path रखता है अपने 4 ओर यह हमारा एक square lawn है जिसके 4 ओर क्या है 2 meter चोड़ी path है ठीक है कहता है कि अगर जो area है path का वो कितना है 136 है ठीक है कहता है find the area of lawn तो भाई यह बिल्कुल ही असान question है हम देख लेंगे इसको क्या करेंगे इसका हमें न इस lawn की जो lawn है न हमारे पास इसका इसकी side नहीं दी तो हम इसकी x मान लेते है side ठीक है इधर 2 है और इधर 2 है तो हम पहले जो जो दिया है न वो लिख लेते है हमें निकालना है रिया lawn का तो हम मान लेते है let the length of length नहीं side लिख लो side of square lawn is x meter ठीक है तो area क्या हो जाएगा area will be side multiply side means x multiply x that is x square x square meter ठीक है इस तरह से अब हमने हमें दिया क्या है area of path area of path हमारे पास क्या दिया है area of path 136 square meter ठीक है ठीक है ठीक है तो अब यह बताओ कि path का area हम कैसे निकाल लेंगे path का area हम तब निकाल सकते जब पूरे में से इस area को minus कर दे तो path का area आ जाएगा तो हम सबसे पहले पूरे का area निकालेंगे तो हम लिखेंगे side of of square land including path ठीक है कि बई side area इसकी side path का include करके तो क्या हो जाएगा यह 2 meter है तो x meter यह है तू इधर बढ़िया तू इधर यानि के 4 हो गया यानि x plus 4 meter ठीक है एक्स plus 4 meter यह हो गई side तो अब area क्या हो जाएगा इसका area of square lawn including path side multiply side that is x plus 4 का square हो जाएगा ठीक है meter यहां पर यह इस तरह से square meter यह हो गया अब area ठीक है इससे आगत हम कुछ कर नहीं सकते तो हमें पता है कि वही area of path हमारे पास क्या है area of path is equal to area of lawn including path ठीक है minus area of lawn इसका मतलब क्या है कि इस बड़े वाड़े में से इस छोटे वाड़े को माइनिस कर देंगे इतना तो path का area हमारे पास कितना दिया है 136 square meter किसके equal है x plus 4 का square इसमें से किसका minus करना है x square ठीक है कैसे minus करेंगे अब यह देखो इसको खोलो a plus b का whole square याद है देखो एक identity होती है मैं इसको कहीं भी लिख देती हूँ side में चलो यहीं लिख देती हूँ क्या कि जब भी a plus b a और b कोई नंबर दिया और उनका square है तो उसको क्या लिखते है a square plus b square plus 2ab ठीक है तो हम यहाँ लिखेंगे x square plus 4 का square plus 2 into 4 into x यहाँ पर यह निया है का minus x square यहाँ क्या आया x square 4 forza 16 2 forza 8x minus x square x square में x square गया यह cancel यहाँ बचा 16 plus 8x तो 136 यह plus में ही इदर आके minus में हो गया यह क्या गया 8x तो इससे करो minus 6 में 6 गया 0 3 में से 1 गया 2 120 8x अब यहाँ से value निकालेंगे हम x की यह 8 इदर multiply में इदर जाके divide में हो जाएगा यहाँ 120 divided by 8 is equal to x 4 से करो 4 2s are 8 4 3s are 12 0 2 1s are 2 2 1s are 2 2 5s are 10 यहनी x की value हमारे पास क्या आगई 15 meter तो हमें अब lawn का area निकालना असान है क्योंकि हमें side पता चल गी तो हम लिखेंगे so side of square lawn is 15 meter area हम क्या लिखेंगे area of square lawn क्या हो जाएगा 15 into 15 15 15 जा 225 square meter यही हमको निकालना था यही निकल गया तो यहाँ पर हमारा 9th question होता है complete तो अब हम देखते हैं अपना 10th question 10th question क्या कहता है कहता है क्या एक poster है जो कि हमारे पास size है उसका 10 cm x 8 cm यह एक sheet पे लगा जाता है cardboard की इस तरह ऐसे कि margin जो है बच जाता है 1.75 meter का poster की हर साइड में कहता है find सबसे पहली चीज में क्या find out करनी है total area of the margin ठीक है दूसरा cost of cardboard use at the rate अरे बहुत ही स्याता simple question है यह तो कहता है यह मारे पास एक poster है वही यह 10 cm है और यह 8 cm है ठीक है यह cardboard के उपर चिपकाया जाता है जिसकी हमारे पास क्या है 1.75 जो है वो width है ठीक है सबसे पहले में इसका margin का area निकालना या इसका area इसका area मारे पास कैसे आता है पूरे का area निकालके इसका area minus कर देंगे तो margin का area आ जाएगा ठीक है तो पहले margin का area निकाल देंगे फिर उसके इसाब से जो है वो coast निकाल देंगे ठीक है तो सबसे पहले हम क्या लिखें फिर लिखेंगे, breadth, same, breadth of posture, that is 8 cm, area हमारे पास क्या होजाएगा, area of posture, length into breadth, that is 10 into 8, 80 square centimeter, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम लिखेंगे, length of cardboard, क्या हो जाएगी 10 तो ये है हमारे पास ठीक है प्लस मैं 1.75 इधर जुड़ी 1.75 दूसरी तरफ जुड़ी तो 1.75 और 75 हमारे पास क्या हो गया 3.5 तो 10 प्लस 3 तो 13.5 सेंटिमीटर ठीक है इसी तरह से ब्रेथ देखेंगे breadth of cardboard हमारे पास 8 प्लस 3.5 तो 8 और 3 11.5 सेंटिमीटर हो गए हमारे पास तो area हमारे पास क्या हो जाएगा area of cardboard क्या हो जाएगा length into breath that is 13.5 into 11.5 तो जब हम इनकी multiply करेंगे तो हमारे पास अंसर आएगा 5, 2, 5, 5, 1 दो डिजिट है पॉइंट के रिए तो दो डिजिट से पहले पॉइंट लग जाएगा square centimeter यह आगा हमारा area अब हमें निकालना क्या है area निकालना हमें margin का तो first हम क्या करेंगे तो first लिखेंगे हम area of margin क्या हो जाएगा area of cardboard minus area of poster ठीक है इस में से हम क्या करेंगे minus कर देंगे तो हम minus करेंगे 155.25 में से 80 ठीक है 25 तो हमारा as a t's आ जाएगा जब 155 में से 80 माइनस करेंगे तो हमारा answer क्या आएगा 5 as a t's यह क्या लग दिया 25 as it is 5 15 में से 80 गया 7 square centimeter तो यह हो गया हमारा area अब हमें coast निकाल लें cardboard की cardboard की हम coast कैसे निकालेंगे cardboard का area हमारे पास यह था जितना area उसके साब से हम coast निकाल देंगे ठीक है तो हम second निकाल लेंगे coast of cardboard क्या हो जाएगे हमारे पास area of cardboard multiply हमारे पास rate of cardboard rupees 0.60 per square centimeter ठीक है तो कितनी दी हुई है हमें 0.60 तो हम क्या करेंगे simply multiply क्या multiply करेंगे 155.25 की multiply कर देंगे किसे 0.60 से और जब हम इसकी multiply करेंगे तो मारे पास answer आएगा 93.15 यह हमारा answer हो जाएगा second part का तो यह था हमारा question number 10 अब हम देखते हैं अपना question number 11 तो देखो question number 11 क्या कहता है कहता है कि rectangular field है 50 meter and 40 meter ठीक है इसके न दो road लगते हैं इसके center पे parallel to each side दोनों side के जो आएग दूसरे के क्या हमारे पास parallel है ठीक है कहता है कि width जो है longer और shorter roads की वह यह यह है 1.8 और 2.5 ठीक है long की 1.8 और इसकी 2.5 कहता find the area of two road and the area of remaining portion बहुत ही जादा simple question है यह हमारे पास एक rectangular field है ठीक है 50 meter length 40 meter breath यह हमारे पास एक road है और यह हमारे पास एक और road है ठीक है दोनों के दोनों क्या है side के parallels है length जो हो यह है तो इसकी चोड़ा यह मारे पास क्या है यानि इसकी चोड़ा यह मारे पास क्या है 1.8 cm अब ये breath है, ये वाड़े side हमारे पास क्या breath है, ये तो length थी पूरी ये breath है, breath की कितनी है, 2.5 cm, ठीक है, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इन roads का area, ठीक है, दूसरा पूरे के area में से road का area माइनस करके remaining area निकालना है, तो पहले road का area निकालते हैं, तो हमना point रख लेते अब A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L ठीक है इस तरह से तो हम सबसे पहले क्या करेंगे इस rectangle का area निकालेंगे और इस rectangle का area निकालेंगे और इनको जोड़ अब ये वाड़ा दो बार हो गया तो एक बार इसको हम घटा देंगे ठीक है तो हम क्या करेंगे area of A, B, C, D तो हम लिखेंगे length of rectangle A, B, C, D अब ये हमारे पास जो है वो एक rectangle है तो इसकी length ये होगी यानि ये 40 तो यहाँ हो गया 40 cm इस तरह से यहाँ पर लिखेंगे इसकी breadth rectangle A, B, C, D breadth हमारे पास क्या ये वाड़ी है यानि ये कितनी दी है 2.5 तो area हम यहाँ से क्या निकाल देंगे area of rectangle A, B, C, D length into breadth that is 40 into 2.5 4, 5s are 20 ये जो 0 है ये इसकी और ये 0 है इसकी 4, 5s are 20 carry to 4, 2s are 8 or to 10 अब 1, 0 तो यहाँ हो गया यानि कि यहाँ कितना आ गया 100 cm2 ये हो गया इसका area अब हम इसे तरह से निकाल लेंगे G, E, F, G, H ठीक है तो हम लिखेंगे length of rectangle E, F, G, H ये इसकी length है कितनी हैं? 50 cm ठीक है breadth क्या हो जाएगी breadth of rectangle E, F, G, H ये वड़ी कितनी? 1.8 cm तो यहाँ से area क्या हो जाएगा? area of rectangle E, F, G, H length into breath that is 50 into 1.8 5, 8s are 40 carry 4, 5, 1s are 4 5, 9 ये एक 0 यहाँ पे तो ये एक point है यहाँ पे यानिके 90 स्क्वेर सेंटीमीटर ठीक है अब ये तो हो गया हमारे पस ये double हो गया तो हम क्या निकालेंगे area of rectangle I, J, K, L ठीक है इसकी यहाँ पे length क्या हो जाएगी? ये वाड़ी 2.5 इन्टू breath क्या हो जाएगी? 1.8 ठीक है तो करो यहाँ पर multiply 2.5 की और 1.8 की यह जाएगी 4.5 स्क्वेर सेंटीमीटर ठीक है तो अब हमने क्या निकालना था? roads का area तो हम क्या निकालेंगे? area of two roads ठीक है? तो क्या करेंगे? अब एरिया ओफ rectangle rectangle का यह वड़ा sign बना देती हूँ है इस तरह से a, b, c, d plus area of rectangle e, f, g, h minus area of rectangle i, j, k, l यानि यह एरिया जोड़के यह एरिया जोड़के यह बीच वड़ा घटा देंगे तो क्या था हमारे पास? यहाँ पर 100 प्लस यहाँ पर 90 minus 4.5 that is 190 minus 4.5 ठीक है? जब इसको minus करेंगे तो 5 यहाँ पर 185 ठीक है? 185.5 meter यह वड़ी meter में दिया वा तो यहाँ पर centimeter हटा दो यहाँ से centimeter को हटा के meter में change कर दो मतलब सी यह टाना है अपनी meter लगाना है question में जहाँ पर भी मैंने centimeter लग दिया है गलती से square meter ठीक है? तो यह होगा दो road का area अब हमें क्या निकालना है remaining portion तो पूरे बड़े rectangle में से इसको minus कर देंगे तो remaining portion आ जाएगा तो हम क्या लिखेंगे length of field क्या है हमारे पास? 50 meter अब आगे देखते हम breath breath of field 40 meter तो area हमारे पास क्या हो जाएगा? area of field length into breath that is 50 into 40 5 4s are 20 और 2 0 यह square meter ठीक है तो यह हो गया अब हम क्या निकालेंगे area of remaining portion क्या हो जाएगा? area of field minus area of two roads ठीक है यानि दो roads कटा देंगे field में से तो answer आ जाएगा यानि 2000 में से हम minus क्या कर देंगे? 185.5 ठीक है जब हम इस में से minus करेंगे तो मारे पास क्या बजेगा? 1814.5 square meter यह हम कौन से निकालना था? यह remaining portion है और यह हमारा आ गया तो यहाँ question होता है complete अब देखो 12th question क्या कहता है? 12th question कहता है there is a rectangular field of size 94 into 32 ठीक है यह हमें एक rectangular size दिया है field का कहता है तीन road जो है of each two meter wide pass through the field इसमें से न तीन road हैं जो field से जाते हैं ठीक है? such that two roads are parallel to the breadth of the field and the third road is parallel to the length calculate बाई देखो पहले figure बनाते हैं यह मारे पास एक rectangular field है ठीक है? 94 इसकी length है 32 इसकी breadth है कहता है तीन road जो हम वो इसमें जाते हैं जो हर दो meter के चोड़े हैं ठीक है? इस तरह से कि दो road breadth के parallel है breadth यह यानि कि मान लो एक road तो इस तरह से हो गए यह वड़ा ठीक है? एक road इस तरह से हो गए दो road हमने parallel जाने थे यह हमारे पास दो road चले गए ठीक है? two roads are parallel to the breadth of the field and third road is parallel to the length और तीसरा road जो वो length के parallel है यानि हमने कोई ऐसा road मान लिया यह इस तरह से तो यह हमारे पास क्या होगा? तीसरा road होगा ठीक है यह figure बनेंगे हमारी अब कहता है first calculate the area of field covered by three roads कहता है कि यह बताओ यह जो मैंने color किया ना यह area क्या होगा? ठीक है? तो देख लेते हैं क्या होगा? हम नाम देते हैं सबसे पहले बड़े बड़े field का A, B, C, D ठीक है अब छोटे का E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X ठीक है? यह देदी है हमने नाम तो सबसे पहले हम लेते हैं अपने पास E, E, F, S, T ठीक है? तो हम निकालेंगे area of rectangle E, F, T, S इस तरह से E, F, T, S तो लेंथ multiply breath formula होता है लेंथ यहाँ पर क्या है यह वाड़ी? बड़ी 94 breath क्या है यह वाड़ी? 2 क्यों? क्योंकि हमें 2 ही जो हर जेगे दी हुए है 2, 4, 8, 2, 9, 18 ठीक है? यह हमारे पास मीटर में दिया है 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 जी square meter हो गया हमारे पास 188 meter square square meter ठीक है अब हम देखते है हमारे पास इस वाड़ी side का हम लिखते है area of rectangle यह क्या हमारे पास L, K, W, X L, K, W, X length into breadth length क्या है इसकी? 32 breadth क्या है? 2 so 2, 2's are 4, 2, 3's are 6 याने 64 square meter ठीक है? इसी तरह से हम क्या करेंगे? area of rectangle M, N, U, V क्या हो जाएगा हमारे पास इसमें length 32 और breadth 2 64 square meter ठीक है? अब हमें पता चला कि भई हमने यहाँ पे भी इसको जोड़ा और इसको भी जोड़ा तो हम इसका area दो बार जुड़ गया हमारे पास और इसका area भी दो बार जुड़ गया तो इसकी length हमारे पास क्या है? 2 और breadth भी 2 यानि 2 square हमें माइनस करने पड़ेंगे तुम निकाल लेंगे area of square G, H, I, J क्या हुजाएगा हमारे पास side into side that is 2 into 2 4 square meter तो अब हम क्या लिखेंगे area of square P, O, P, R, Q क्या हुजाएगा side into side that is 2 into 2 4 square meter तो अब हम क्या लिखेंगे area of 3 roads मतलब area of rectangle E, F, T, S plus rectangle L, K, W, X plus rectangle M, N, U, V minus rectangle G, H, I, J minus rectangle O, P, R, Q ठीक है तो हमारे पास E, F, T, S का answer क्या है था यह हमारे पास E, F, T, S है 188 यहां लिखा 188 प्लस उसके बाद हमारे पास L, K, W, X 64 और 64 यहाँ पे भी 64 फिर 64 फिर minus करके हम ही क्या करना है 4 और 4 minus करना है 4 minus 4 तो हम क्या करेंगे 188 में से 4 और 4 8 minus करा तो यहां बचा 180 plus 60, 60, 120, 4, 4 128 ठीक है तो 100, 100, 200 80 और 20 300, 308 ठीक है तो यह हो गया हमारा एरिया 308 स्क्वेर मीटर किसका एरिया तीन रोड का एरिया तो यह था हमारा फर्स्ट पार्ट ठीक है तीन रोड का एरिया हमने निकाल दिया अब और क्या क्वेशन में पूच्छा यह देखू second कहता है area of the field that is not covered by road तो रोड का वो एरिया निकालना है जो आमने वो बड़ा एरिया निकालना है field का जो cover नहीं किया यानि पूरे rectangle में से यह area minus कर दे जो आमने निकाला है तो हमारा question खतम हो जाएगा तो हम लिखते हैं सबसे पहले second के लिए length of field क्या है हमारे पास 94 मीटर और breath 32 मीटर area हमारे पास क्या हो जाएगा length into breath that is 94 into 32 ठीक है जब इनकी multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा 3008 square meter यह गया हमारा तो हम लिखेंगे remaining portion remaining area कैसे निकालेंगे area of field minus area of three roads ठीक है 3008 में से minus करेंगे 308 जब हम इसका minus करेंगे तो हमारे पास आएगा 277 2700 square meter और यह हमको निकालना है यहां पर हमारा question 12 हो जाता है complete तो अब देखो हमारा 13th question 13th question क्या कहता है कहते कि एक school जो है उसका एक hall है जो की 22 meter long है और 15.5 meter broad है ठीक है हम एक school बनाएंगे यह हमारा एक school है ठीक है इसका यह hall है 22 meter long ठीक है 15.5 meter broad यह ब्रेट क्याता है कि कार्पेट जो है वो बिचाया गया hall के अंदर leaving all around a margin of 75 meter centimeter from the walls find the area of the carpet and the area of the strip left uncovered if the width of the carpet is 82 centimeter find the cost at the rate of 8 rupees 18 per meter तो हमने क्या क्या कि भई यह हमारा जो है वो हो होल है इसमें कार्पेट बिचाया गया अंदर यह हमारा कार्पेट हो गया ठीक है अब इसके बीच में क्याता है कि 75 centimeter जो है इसमें space छोड़ा गया यानि कि यह वाड़ी width है यह वाड़ी width है यह वाड़ी width है यह है यह कितनी है 0.75 meter ठीक है तो क्याता है कि बताओ भई कार्पेट का area क्या होगा तो कार्पेट का area हम निकाल देते हैं फिर strip का बताओ यानि कि यह जो area बचा है यह वाड़ा area क्या होगा हमको यह बताना है ठीक है यह बताने के बाद फिर rate बताना है तो बहुत ही simple है हम सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले hall का area निकालते हैं ठीक है तो हम क्या लिखेंगे length of hall क्या हो जाएगे हमारे पास 22 meter ठीक है breadth 15.5 meter ठीक है तो area क्या हो जाएगा length into breath जोगे मारे पास क्या हो जाएगी 22 into 15.5 यह हो जाएगे मारे पास 341 square meter अब हम क्या करेंगे carpet का निकालेंगे area ठीक है तो length of carpet क्या हो जाएगी यह length है अब 7.5 इदर छोड़ी 7.5 इदर छोड़ी 20 में से 7.5 कितना हो जाएगी हमारे पास 1 हो जाएगी 1.5 ठीक है तो 22 में से 1.5 माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगी 22 माइनस 1.5 that is 20.5 meter ठीक है इसी तरह से breath लिखेंगे breath of carpet क्या हो जाएगी 15.5 में से 1.5 माइनस कर देंगे यह पॉइंट में से यहां गया 0 यहां बचा 14 मीटर तो यहां एरिया क्या हो जाएगा area of carpet that is length multiply breath means 20.5 multiply 14 जब इनकी multiply करेंगे तो हमारे पास अंसर आता है 2787 square meter ठीक है area निकल गया अब क्या बोला इसने कि uncovered कितना बचा है तो uncovered कैसे निकाल लेंगे hall के एरिये में से carpet का area माइनस कर देंगे तो uncovered आ जाएगा तो हम लिखेंगे area of strip is equal to area of hall minus area of carpet ठीक है hall का area हमारे पास आ रहा था 341 carpet का 287 जब माइनस किया तो हमारे पास अंसर कितना बचा 54 square meter ठीक है तो ये हमारे पास strip का area है अब इसने क्या बोला है आगे वो देखते है तो आगे हमारे पास क्या कह रहा है कह रहा है कि अगर width ज़ो पिपकी वो एटीटू सेंटिमीटर है तो कहता है कि बताओ भई कोस्ट क्या है गिए उस carpet की meter के साब से पर meter यानि हम ही क्या निकालनी है उस carpet की length निकालनी है तो length निकालने के लिए हम क्या करेंगे हम one meter के हिसाब से जो है वो area निकाल लेंगे तुम क्या लिखेंगे area of carpet of one meter length कि अगर एक meter लंबा है तो उसका area कितना होगा length one हो गई breath कितनी है 0.82 meter यानि कितना area हो जाएगा 0.82 square meter ठीक है तो हमारे पास जब एक meter length मतलब जब हमारे पास इतना meter area है ठीक है इतना meter area carpet का है वो एक meter length पे है तो हमारे पास area कितना है देखो मतलब 0.8 meter area में अगर हमें one meter length मिल रही है तो हम क्या करेंगे पूरे area का निकाल लेंगे यानि कि एक meter length अगर लेंगे हम इतना area है यानि इतना area हो गया हमारे पास एक meter length तो हम क्या निकाल लेंगे अब हम लिखेंगे length of carpet जिसका area हमारे पास क्या है whose area is 287 meter चीक है 287 square meter तो उसकी क्या हो जाएगे हमारे पास इसके अंदर हम क्या जोड़ देंगे इस area को जोड़ देंगे 0.82 को चीक है square meter तो हमारे पास कितना answer आ जाएगा उसकी कितनी length आ जाएगी 287.82 meter तो अब हम cost निकाल देंगे तो हम लिखेंगे cost of 1 meter long carpet क्या है rupees 18 हम ही क्या निकाल लिए cost of 287.82 meter long carpet that is 18 multiplied 287.82 क्या answer हो जाएगा हमारे पास multiply करेंगे हम जब rupees 15180.76 तो यह हो गया हमारा question number 13 तो अब देखो question 14 क्या कहता है कहता है कि two cross rods दो road है जो आपस में से cross कर रहे है each of width 5 meter हर एक 5 meter चोड़ा है 90 degree के angle पे right angle right angle का मतलब क्याता है इस तरह से ठीक है उस पे run कर रहे हैं at a center of rectangular park of length ये है breath ये है parallel to its side बिल्कुल simple ये एक rectangular park है इसकी side में दो road है जो इस तरह से जा रहे हैं ठीक है इसकी length जो वो 70 meter है breath 45 meter है और ये 5 meter है यानि ये वड़ा 5 meter है और ये भी 5 meter है ठीक है कहता है find the area of two roads सबसे पहले तो इन roads का area निकालना है फिर निकालना है length क्या है इसमें ये लंबे बाड़ी 70 breath क्या है 5 75 is a 35 350 square meter ठीक है इसी तरह से EFGH निकालना है so area of rectangle EFGH क्या हो जाएगा length into breath तो length हमारे पास क्या है 45 और breath क्या हमारे पास 5 5 is a 25 carry to 5 forza 20 or to 25 square meter ठीक है अब यहां पर तो E double हो गया तो हम क्या निकालना है area of square square हो गया ना क्योंकि यहां भी 5 है इधर भी 5 इधर भी 5 I J K L that is side multiply side means 5 multiply 5 that is 25 square meter तो हम area of roads निकाल देंगे अब area of roads is equal to क्या हो जाएगा मारे पास area of rectangle A B C D plus rectangle E F G H minus square I J K L ठीक है यहां पर पूरा लिखना है rectangle rectangle square ठीक है तो यहां हो गया हमारे पास 350 plus 225 minus 25 ठीक है तो जब हम यहां से 25 अट आएंगे तो यहां बचा 200 200 और 300 550 square meter ठीक है तो यह तो हो गया हमारे पास अब आगे question क्या पुछा है क्यता find the cost of constructing road road की cost निकालनी है at the rate of 105 per meter square per square meter तो हम लिखेंगे cost of construction of one square meter road कितनी cost आ रही है हमारे पास rupees 105 तो हम यह किसकी निकालनी है cost of construction of 550 square meter road ठीक है तो हम क्या करेंगे 105 की multiply कर देंगे 550 से तो जब हम इसकी multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 5 7 7 5 0 तो यह हो गया हमारा question number 14 question 15 देखो आप क्याता है length and breath of a rectangular park are in the ratio 5 ratio 2 ठीक है एक rectangular पार्क है जिसकी length और ब्रेथ 5 रेशो 2 में दी हैं कहता है कि 2.5 cm चोड़ी path है जो कि इसके चार और जाती जिसका यह area है कहता है कि पार्क की dimension बताओ देखो भई यह बोला है कि यह यह मारे पास क्या एक पार्क है जिसकी 5 और 2 में यह 5x है तो यह 2x है ठीक है इसके side में 2.5 की जो है एक margin है एक path है ठीक है all around the path और इसका area दिया वह है इस वाड़े जो area है ना यह वाड़ा area इसका area दिया में 305 कहता है पार्क की dimension बताओ यानि 2x और 5x की value निकाल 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 देखो तो हम मान लेते हैं let the length of park is 5x and breath is 2x ठीक है तो अब हम इसको क्या से निकाल लेंगे कि हम क्या करेंगे इस पूरे का area निकाल लेंगे उसमें से इसको minus कर देंगे और जो answer आएगा उसको इसके बराबर रख देंगे तो हमारे पास question हो जाएगा solve तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे area of park क्या हो जाएगा length into breath that is 5x into 2x 5 to 10x square square meter यह हो गया area ठीक है अब इसके चार ओर जो side है उसको हम लिखेंगे area of park including path ठीक है तब भी हमारे पास length into breath तो length क्या हो जाएगी 1.25 sorry 2.5 है यह 2.5 इदर हुआ तो मालों यह length है 5x 2.5 इदर और 2.5 इदर तो यानि 5 यानि 5x plus 5 multiply 2x plus 5 ठीक है तो यह क्या हो जाएगी हमारे पास जब हम इसको solve करेंगे तो 5x into 2x 5 to the 10x square 5x into 5 plus में 5 5 to the 25x plus में 5 to the 10x plus में 5 5 to the 25 ठीक है यह हो गया पूरे का area तो हम क्या लिखेंगे अब area of path path का area हमारे पास क्या हो जाएगा is equal to area of park including path minus area of park ठीक है यानि बड़े वाले rectangle में से छोटे वाले को minus कर देंगे क्या दिया हो है path का area 305 तो यहां हम लिखेंगे 305 ठीक है और दूसरी तरफ हमें क्या दिया हो है यहां पर 10x square plus 25 और 10 35x plus 25 minus क्या minus करना है 10x square इससे यह पूरा कट गया अब यहां क्या बचा यह 25 plus का है उदर जाके minus का तो 305 में से minus करेंगे 25 अंसर आएगा 35x ठीक है तो इसको आगे solve करते हैं तो करो इसको minus 5 में से 5 गया 0 यहां बचा 2 is equal to 35x यह इधर आ जाएगा तो यह क्या बचा 280 35x 75's are 35 7 4's are 28 0 5 1's are 5 5 8 तो x की value उमारे पास क्या आ गई 8 meter तो dimensions क्या हो जाएगी ? dimensions of park will be क्या क्या हो जाएगी ? length हमारे पास क्या हो जाएगी ? 5x य September 5 x 8 40 meter breath हमारे पास क्या हो जाएगी 2 x x यानि 2 x 8 16 meter ठीक है तो यह हमारे पास अंसर हो गया 40 meter and 16 meter अब इसी तरह से हम देखते हैं अपना question number 16 चोकीस exercise का last question है कैता एक square lan है surrounded by a 2.5 meter wide if the area of the path यहाँ पे wide path आएगा भई शायद मिर से गलती से रह गया हो गया कैता है कि अगर area जो path का यह है find the area of the land बिल्कुल इसी question जैसा है क्या दिया है यह एक square lan है जिसकी side है हमारे पास 6 चीक है इसके 2.5 जो है 4 जो है एक path है जिसका area 165 square meter है कैता है कि भई lawn का area बता हो side बता होगी तो अपने आप यह area आजाएगा lawn का चीक है तो हम लिखते हैं let the side of lan is x meter टीक है तो area क्या हो जाएगा area of lan is side into side that is x into x x square meter टीक है x square square meter इस तरह से अब उसके बाद हमने देखा कि भई 2.5 meter wide है यानि कि हम क्या लिखेंगे यह rectangle मान लेते हैं a, b, c, d तो हम लिखेंगे side of square a, b, c, d क्या हो जाएगी x तो यह है plus इसमें 2.5 जोट दियो 2.5 जोट दियो 2.5 x plus 5 meter तो area क्या हो जाएगा area of square a, b, c, d क्या हो जाएगा x plus 5 into x plus 5 मतलब x plus 5 का square a plus b का square क्या होता है a square plus b square plus 2 a, b यह लिखा है मैंने 2 into x into 5 ठीक है यहां हो जाएगा x square plus 25 plus 10x ठीक है तो अब हम क्या करेंगे area of path निकालेंगे तो हम लिखेंगे area of path is equal to area of rectangle sorry rectangle नहीं है मारे पास square है square a, b, c, d minus area of lawn ठीक है तो इसका क्या है हमारे पास x square plus 25 plus 10x minus क्या minus करना है lawn का area यानि x square minus करना है कितना दिया हुआ है 165 इस x square से x square हट गया यह plus का उदर जाके minus का हो जाएगा तो 165 में से 25 minus गए 10x 5 में से 5 गया 0 6 में से 2 गया 4 40 यह 10 डिवाइड में आ जाएगा इदर multiply से 0 से 0 कटा यानि x की value क्या आ गई 14 तो हमको क्या निकालना था so side of lawn is 14 meter and area will be अब area हमारे पास क्या हैगा x square means 14 का square तो 14 का square क्या होता है 196 meter 196 square meter ठीक है तो यह में answer निकालना था 196 इसका answer आ जाएगा हमारे पास 196 square meter और यहाँ पर हमारे exercise होती है complete मिलते है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ कि इसके होती है कि यहां है आएगा यहाँ कैस्ट में कि तो 15 इस opening देक्सट फेस झाल झाल